नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं hundred daily use English sentences. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलो स्टार्ट करते हैं। पहला सेंटेंस है, तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो? अगर आपको किसी को पूछना है कि तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो तो आपको बोलना है what you think about me. तो आपको क्या बोलना है? What you think about me. अगला सेंटेंस है, मुझे आपसे बात नहीं करनी है। अगर आप किसी से नाराज़ हो तो आप उनको ये बोल सकते हो, I don't want to talk to you. I don't want to talk to you. Next sentence है, वो यहाँ नहीं है। अगर आपको कोई पूछ रहा है, किसी के बारे में पूछ रहा है कि कोई एक्स वाई जेड पर्सन आपके पास है क्या, तो आप उनको बोल सकते हो he is not here. He is not here. Next sentence है, मैंने उसे सुबह देखा। I saw him in the morning. I saw him in the morning. आपकी देखने की जो क्रिया है वो हो चुकी है, इसलिए यहाँ पे सी का पास्ट टेंस लिया है सॉ। सी का पास्ट टेंस है सॉ। अगला सेंटेंस है, वो मुझे नहीं जानता। कोई तो एक्स वाई जेड पर्सन है जो आपको नहीं जानता है तो आप बोलोगे he doesn't know me. He doesn't know me. अगला सेंटेंस है, आज बहुत गर्मी है। अगर आप किसी को आज के वेदर के बारे में बता रहे हो तो आप बोल सकते हो it's very hot today. It's very hot today. अगला सेंटेंस है, शायद आज बारिश होगी। बारिश अभी हुई नहीं है, बारिश होने वाली है, इसीलिए और बारिश होगी भी और नहीं भी होगी, इसीलिए यहाँ पे मे बी इस वर्ड का यूज़ किया है। मे बी का मतलब है शायद। शायद आज बारिश होगी। Maybe it will rain today. Maybe it will rain today. अगला सेंटेंस है, मैंने तुम्हें ये बताया था। कोई ऐसी बात है जो आपने आपकी फ्रेंड को पहले बताई थी और उनको अभी पता चली है, तो आप उनको ये बोल सकते हो I told you this. I told you this. मैंने तुम्हें ये बताया था। अगला सेंटेंस है, ये फल मीठा है। फ्रेंड्स, फलों के अलग अलग टेस्ट होते हैं, किसी का खट्टा होता है, किसी का मीठा होता है। तो जिस फ्रूट का, जिस फल का टेस्ट मीठा होता है, उस फ्रूट के लिए आप बोल सकते हो this fruit is sweet. This fruit is sweet.
अगला सेंटेंस है, वो बहुत अच्छा दिखता है। कोई आपका फ्रेंड है जो दिखने में बहुत अच्छा है तो उस फ्रेंड के लिए आप बोल सकते हो he looks very nice he looks very nice next sentence है, मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत खुश हूँ। समझो आपको किसी ने खुशखबर दी है और उसकी वजह से आप बहुत खुश हैं तो आप उसको इंग्लिश में इस तरह से बोल सकते हो I am very happy I am very happy next sentence है, वो मेरे साथ आएगा। He will come with me he will come with me कृपया धीरे बोलिए। आप स्टडी करने के लिए बैठे हो और आपके बाजू में कोई ज़ोर ज़ोर से बात कर रहा है तो आप उनको इंग्लिश में बोलो please speak slowly please speak slowly अगला सेंटेंस है, मुझे भूख लगी है। आपको भूख लगी है, इसको आप इंग्लिश में कैसे बताएंगे? I am hungry I am hungry मुझे भूख लगी है। अगला सेंटेंस है, क्या आप मुझसे मिलना चाहेंगे? आपका कोई पसंदीदा शख्स है जिसको आप मिलना चाहते हैं, लेकिन आपको पता नहीं है वो भी शख्स आपको मिलना चाहता है या या नहीं है, तो आपको उनको पूछना है क्या आप मुझसे मिलना चाहेंगे, तो आप उसको इंग्लिश में ऐसा बोल सकते हो, would you like to meet me would you like to meet me next sentence है, तुम मेरे दोस्त हो, तुम मेरे दोस्त हो। इसको आप इंग्लिश में ऐसा बोल सकते हो you are my friend you are my friend अगला सेंटेंस है, मुझे ये पसंद नहीं है। कोई ऐसी चीज़ है जो आपको पसंद नहीं है तो आप उसको इंग्लिश में इस तरीके से बोल सकते हो I don't like this I don't like this next sentence है, मैं आपकी सहायता कर सकता हूँ। आपकी मम्मा किचन में काम कर रही है और आप आपकी मम्मा की सहायता मदद करना चाहते हो तो आप अपनी मम्मा को ये बोल सकते हो I can help you I can help you मैं आपकी सहायता कर सकता हूँ। नेक्स्ट सेंटेंस है, वो तेज दौड़ता है। इसको हम इंग्लिश में ऐसा बोल सकते हैं he runs fast he runs fast next sentence है, मैं यहाँ नया हूँ, मैं यहाँ नया हूँ। आप अपने जॉब के लिए या फिर अपनी पढ़ाई के लिए किसी सिटी में या फिर किसी कंट्री में अभी अभी शिफ्ट हुए हो तो वहाँ के जो लोकल लोग हैं उनके साथ बात करते समय आप उनको बता सकते हो I am new here I am new here इसका मतलब है मैं यहाँ नया हूँ, मैं यहाँ नया हूँ।
नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या तुम मेरे साथ चलोगे? आप मार्केट में जा रहे हो और आप अपनी सिस्टर को, बहन को पूछना चाहते हो, क्या तुम मेरे साथ चलोगे? तो आप इसको इंग्लिश में ऐसा बोल सकते हो will you come with me will you come with me अगला सेंटेंस है, मुझे समय चाहिए। आप अपनी लाइफ का कोई बड़ा डिसीजन ले रहे हो और उसके लिए आपको थोड़ा उसके बारे में सोचने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए तो आप उसको इंग्लिश में इस तरीके से बोल सकते हो I need some time I need some time next sentence है, वो बहुत अच्छा गाता है। He sings very well he sings very well next sentence तुम यहाँ कैसे आए? How did you come here how did you come here अगला सेंटेंस है, हम कल मिलेंगे। आप अपने दोस्त को बोल रहे हैं, हम कल मिलेंगे। तो इसको इंग्लिश में आप कैसे बोल सकते हो? तो आप उसको इंग्लिश में बोल सकते हो we will meet tomorrow we will meet tomorrow दोस्तों, आपको आज की ये जो सेंटेंसेस अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.